नमस्कार दोस्तों, JOLLYDAIRYFARM YouTube channel में आप सभी का फिर से स्वागत है। हाजिर है नया नया वीडियो लेके, और इस बार की जो वीडियो है इतनी एक्सीलेंट है, लास्ट तक वीडियो देखा, क्योंकि ऐसी 50-50 लीटर की गाय और भर गर्मी में 35 से 40 डिग्री जब टेम्परेचर हो और ऊपर से 4-4 महीने की प्रेग्नेंट हो तो बहुत रेयर देखने को मिलती है। तो इस बार की जो वीडियो है बहुत इंटरेस्ट होने वाली है, तो इसलिए लास्ट तक जुड़े रहिएगा कि बहुत कुछ इस वीडियो में सीखने को मिलेगा। और ऐसे नगीने जो होते हैं ना बहुत रेयर होते हैं, क्योंकि ये जो आज जनरेशन दिखा रहा हूँ ना, हाँ, सबसे latest generation eighth nine generation की है, जिनके पैदा होते बच्चे अस्सी अस्सी हज़ार के बिके हैं। तो इस प्रकार की गाय आपके सामने लेके आया हूँ, तो इसलिए लास्ट तक वीडियो देखिएगा। कैमरा मैं खुद पकड़ रहा हूँ और अब आपको पूरी फुल डिटेल के साथ जानकारी ये दूँगा, क्योंकि इस प्रकार की गाय तो बहुत रेयर मिलती है कि भाई देखो, जितनी इस गाय की तारीफ़ करूँगा ना उतनी कम है। ये अकेली गाय नहीं है, सभी। और दांतों में अगर आप दिखाऊँगा तो आप विश्वास नहीं करोगे, अपने फार्म पे आ चुकी है। पूरा फार्म का सौदा किया था, 20-22 गाय लिए थे बछड़ियाँ डाल के। तो मतलब इतना एक्सीलेंट रिकॉर्ड है फार्म का, गायों का, और हर एक तरफ से आपको। अब जैसे ये गाय आपको दिखा रहा हूँ, पहले ब्यात में गाय ने 48 लीटर दूध दिया है, खुद प्लूटो के सीमन की है और टेड का वर्ल्ड वाइड का अब सेक्सड सीमन इसको लगाया हुआ है और एट प्रेजेंट में 48 लीटर दूध तैयार है। मतलब कि ब्याई को लगभग 1.5 से 2 महीने हुए हैं और 48 लीटर अभी दूध तैयार है, इतनी गर्मी में कांटे के ऊपर तोल के। और कहने की बात नहीं है भाई, अडर के गायों के अडर ही दिखा रहे हैं कि ये बातें सच है कि झूठ है, क्योंकि बातें बहुत सारी होती है पर मज़ा तब आता है जब हम एक बाल्टी में डाल के दिखाते हैं और कांटे के ऊपर तोल के दिखाते हैं। तो ये जो आप गाय देख रहे हैं, अब जैसे ये है, अब ये लगभग 3.5 से 4 महीने की प्रेग्नेंट है, खुद सी आर आई गलेक्सी की है, सेक्सड सीमन से सभी की सभी प्रेग्नेंट है। 3 गाय इसमें प्रेग्नेंट है और एक गाय जो है ये हमने बांध के रखी है, बहुत शैतानियाँ करती है। 2 दांत की इतने हाथी के जैसी गाय है और 4.5 महीने की प्रेग्नेंट है और 25 से 26 लीटर अभी दूध तैयार है गाय के नीचे। और पहले ब्यात में सितंबर में बच्चा दिया था, गर्मी में, गर्मी में बच्चा दिया और उस टाइम इसने 47-48 लीटर दूध दिया हुआ है। तो अभी मतलब कि आप हिसाब लगा लीजिए कि तब से लेके अब तक लगभग मेरे ख्याल से, अ, अंदाज़ा ही लगा रहा हूँ मैं, 8 महीने हो गए बच्चा दिए और 8 महीने में आप भी एट प्रेजेंट में भी 25 लीटर दूध है और साथ में फिर 4.5 महीने की चेक पास है। सभी की सभी हमने शाइन वेट से हमने टेस्ट कराया हुआ है। और ये जो गाय अभी हमने परसों ही सीमन, 4 दिन हो गए, सॉरी 4 दिन हो गए इसको सीमन भराए को। और क्वालिटी चेक करो भाई, जितनी इस गाय की तारीफ़ करूँ ना उतनी कम है, क्योंकि आप आगे से भी सब वेंस देखते हैं और पीछे के वेंस देखने बहुत रेयर गायों के मिलते हैं। फिर ये गाय मैं आपको दिखाना चाहूँगा, तीसरे ब्यात की गाय है जिसके नीचे एट प्रेजेंट में बावन लीटर दूध तैयार है। इतनी गर्मी में बावन लीटर दूध कहना बहुत आसान होता है, पर जब गाय दूध देती है तब पता लगता है। मतलब कि ये गाय नहीं, ये लोगों के जिगर के टुकड़े हैं कि ये लोगों ने जिगर के टुकड़े मतलब के प्यार से पाले हुए हैं। उन लोगों को पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल हो गए डेयरी फार्म करते हुए, फिर ये रिज़ल्ट निकले हैं। देखिए मतलब कि अडर पीछे हो के मेरे को पूरा दिखाना पड़ रहा है। अब ये इसकी बछड़ी की बात करूँ तो इसको भी लगभग डेढ़ महीना हुआ ब्याई को। ये भी गलेक्सी की है, सी आर आई गलेक्सी की है, दो दांत की बछड़ी है और एट प्रेजेंट में इसके नीचे अभी जो दूध है लगभग पैंतीस से छत्तीस लीटर दूध है और अभी इसका बढ़ेगा, क्योंकि अभी ये जो मैं आपको मिल्किंग बता रहा हूँ दो टाइम की मिल्किंग है। अगर यही तीन टाइम की मिल्किंग करवा दूँ तो लगभग दूध जो है आपको पाँच पाँच लीटर हमारे फार्म पे ही ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। बछड़ियों की हेल्थ वाइज हर एक चीज़ से मतलब कि मैं, मेरे पास आज शब्द नहीं है, इतनी देर होगी व्यापार करते हुए कि वीडियो बहुत सारी हमने बनाई है और शुरुआत जो जिस प्रकार की मैंने की, शुरुआत मैंने की थी ब्रीडिंग के ऊपर और आपके जैसे किसान भाइयों का इतना मेरे को साथ मिला कि आज जॉली डेयरी फार्म है जो है अभी तक पूरा फुल ब्रीड के ऊपर काम कर रहा है, क्योंकि अपने पास जितने लोग जुड़े हैं जो ब्रीड के ऊपर काम करना चाहते हैं वही लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सो बहुत ही एक्सीलेंट गाय, हमारा खुद का इस बार दिल खुश हो गया कि मतलब कि शुक्र गुजार हैं हम उस ऊपर वाले का जो हमारे को इतने बढ़िया एनिमल्स प्रोवाइड भी करवा देते हैं। नहीं तो कभी कभार ग्राहक आते हैं तो खाली हाथ भी जाना पड़ता है। इस टाइम हमारे पास ग्राहक ज़्यादा है और गाय कम है और ये सभी की सभी इस टाइम forsale है। अगर कोई किसान भाई लेने का इच्छुक हो तो हमारे पास संपर्क कर सकता है। हम एक ही कीमत पे ढाई लाख रुपए के हिसाब से हम ये छः गाय देंगे, जो देने वाली कीमत है, क्योंकि अकेला इस गाय का पीडीएफए के मेले में इस गाय का पाँच लाख रुपया हमने खुद लगवाया था, बेंगलोर की पार्टी आई थी। एक ये गाय और एक ये गाय, क्योंकि ये पैंसठ लीटर दूध इसने पीक पे दिया हुआ है। दो महीने की चेक पास प्रेग्नेंट है और अभी भी पचास से बावन लीटर दूध पे चल रही है। और लगभग बीआई की बात करें तो चार महीने हो गए बीआई को और अभी बावन लीटर दूध है। छोटी बात नहीं होती, बावन लीटर मुंह से कहना आसान होता है। तो आप खुद सोचिए कि इस टाइम अब जैसे दो महीने की प्रेग्नेंट है, आगे सर्दियों में फिर बच्चा देगी और इस बार उम्मीद है कि सत्तर से बहत्तर लीटर दूध आराम से कर सकती है ये गाय और इतनी सक्षम है कि इतना दूध कर सकती है।
सो एक आपको टैग वाइज बता देता हूँ और डिटेल दे देता हूँ, और हम सब एक साथ ही गाय देंगे, कोई अलग अलग गाय नहीं देंगे। अगर अलग अलग गाय करेंगे तो हमारी अलग अलग कीमत होगी गायों की, आप देख सकते हैं। सो सभी की सभी गाय आपके सामने है। अब ये गाय भी हमने सीमन भरवा दिया हो इसका, और सबसे ज़्यादा अभी एट प्रेजेंट में ये दो गायों का है। एक इसका बावन लीटर दूध है और इसका भी ਇਹਦਾ ਕਿੰਨਾ ਦੁੱਧ ਹੈਗਾ? ਬਵੰਜਾ ਕਿਲੋ ਦੁੱਧ ਹੈ ਇਹਦਾ ਹੈ ਆ ਵਾਲੀ ਤੇ ਉਹ 42 ਕਿਲੋ ਦੁੱਧ। ये बयालीस लीटर दूध पे चल रही है, दो टाइम की मिल्किंग है, तीन टाइम की नहीं बता रहा किसी की भी, मतलब कि दो टाइम की मिल्किंग के ऊपर जो चौंसठ नंबर है वो प्लूटो के सीमन की है। टेड का वर्ल्ड वाइड का सेक्सड सीमन हमने भरवाया हुआ है, इसको भी हमने बारकले का सेक्सड सीमन भरवाया वर्ल्ड वाइड का, और ख़ुद जो है गलेक्सी के सीमन की है। बयालीस लीटर दूध तैयार है इसके नीचे, और लगभग <coughs> इस टाइम साढ़े तीन महीने की प्रेग्नेंट है, ये चेक पास है। फिर ये है, इसको अभी लगभग सिर्फ तीन दिन हुए टीका भराए को, और लगभग दो महीने की ब्याई हुई है। और भाई ये इसलिए अपने को ये रेट में मिली है क्योंकि हमने एक साथ दी है, खरीदी है। अगर अकेली अकेली खरीदे कभी ये फार्म वाला इस प्रकार की गाय नहीं लेता, क्योंकि ये सभी कंपटीशन लेवल की गाय है। देखिए इसका जो बीसीएस आपको बेशक थोड़ी दुबली पतली लग रही हो, उसका रीज़न यही है कि इतने हाई यील्ड पे ऊपर जब गाय चलती है तो इतना थोड़ा बहुत बॉडी पे इफेक्ट होता ही है। उसी के कारण डॉक्टर सलाह देते हैं कि बाईपास फैट दो और साथ में मिनरल मिक्सचर दो, क्योंकि इससे उनकी बॉडी भी मेंटेन रहती है और साथ में जो है उनका दोबारा कंसीव कर जाती है। नहीं तो लोगों की इतने इतने लीटर दूध वाली गाय ही नहीं कंसीव करती है ज़्यादा यील्ड वाली। तो कंटिन्यूसली और जिस फार्म से आई है तकरीबन वो सेक्सड सीमन ही भराते हैं, नहीं तो दूसरे तीसरे ब्याज पे कभी भी कोई सेक्सड सीमन का रिस्क नहीं लेता है। सो क्योंकि पूरा इनका प्लेजेंटा साफ़ है, डिस्चार्ज साफ़ है, तो इसलिए किसान भाई ने इसको सेक्सड सीमन गायों को भराया हुआ है। ले यार चवाई ते लाओ इन्हों नाल दे नाल। और इसका भी मैं आपको डिटेल दे देता हूँ कि स्ट्राइकर की ले तुम ले चवाई विखा दिए माड़ी जी। ये स्ट्राइकर के सीमन की है, अभी चार दांत की हो रही है, और इसको भी जो है जर्मनी का सीमन लगा हुआ है। पूरा हमने अपना डिटेल लेके आए हूँ उनसे, किसान भाई से जिन्होंने हमारे को दी है। फुल डिटेल हमारे पास इनकी मौजूद है और पूरी डिटेल दी जाएगी और आप पूरी अपनी तसल्ली करके ले सकते हैं कि सभी गाय जो है दो टाइम तीन टाइम की आप हमारे यहाँ पे रह के मिल्किंग कर सकते हैं। और जो किसान भाई नया डेयरी फार्म करना चाहता है, इससे बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको लाइफ में कभी भी नहीं मिलेगी, क्योंकि इस प्रकार के जो नगीने फार्म वाला कभी भी नहीं बेचता। ये अकेली अकेली गाय है, पाँच पाँच लाख रुपए की कीमत रखती है आज की तारीख में। सो वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगे तो इसको शेयर ज़रूर करिए, क्योंकि इस प्रकार की जो गाय है बहुत रेयर मिलती है। और ऐसे ही जुड़े रहिएगा और जॉली डेयरी फार्म को प्यार देते रहिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। ਸਾਰੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਚੋਣ ਲੱਗੇ ਜੀ। इनकी सभी हम बहुत जल्द लाइव, अगर हमारे पास एक आध दिन में रह गई तो इनकी आपको लाइव मिल्किंग ज़रूर दिखाएंगे।